Hello everyone, welcome to virtual board. मेरा नाम है Vishal Bajpai. आज इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ file and folder structure in Angular. तो जब भी हम लोग कोई नया ऐप क्रिएट करते हैं angular में, एन जी न्यू और जो भी हमारा फोल्डर ऐप का नाम है इस कमांड से, तो हमारे पास कुछ ऐसा Folder Structure बन के तैयार होता है। तो आज इसी के बारे में हम लोग बात करने वाले हैं। तो चलो वीडियो शुरू करते हैं। तो हमारे पास जो पहला फोल्डर आता है नोड अंडरस्कोर मॉड्यूल्स का। तो बेसिकली node modules वाले फोल्डर में जावास्क्रिप्ट के सारे पैकेजेस और लाइब्रेरीज स्टोर्ड होती हैं। तो all the packages of JavaScript get copied into this, ठीक है। और जब भी हम लोग आ, इसका बिल्ड क्रिएट करते हैं अपने ऐप का, तो उसमें node modules फोल्डर इंक्लूडेड नहीं रहता है। हमारे पास बाकी सारी फाइल्स रहेंगी एक्सेप्ट node modules. और जब भी हमें node modules चाहिए होता है तो हम लोग N P M install command का यूज़ करते हैं, तो node modules ऑटोमेटिकली हमारे ऐप में या हमारे प्रोजेक्ट में डाउनलोड हो जाता है। node modules को इंक्लूड ना करने का रीज़न ये है कि node modules का जो फोल्डर होता है बहुत ही ज़्यादा बड़ा होता है और ये रीजनरेट किया जा सकता है। इस वजह से node modules फोल्डर को हम लोग इंक्लूड नहीं करते हैं। और कोई भी file changes node modules folder के अंदर नहीं किए जाते हैं, इसके अंदर कोई भी कोड नहीं लिखा जाता है और इसका ना कोई कोड डिलीट किया जाता है ना एडिट किया जाता है, क्योंकि अगर हम लोग उसके कोई भी फाइल डिलीट कर देंगे तो हो सकता है कि कोई ना कोई जावास्क्रिप्ट की लाइब्रेरी डिलीट हो जाएगी, जिससे हमारे प्रोजेक्ट पे इफेक्ट पड़ सकता है, ठीक है। उसके बाद जो दूसरा फोल्डर हमारे पास होता है वो src फोल्डर होता है। तो हम लोग जितना भी कोड करते हैं, जो भी हम लोग अपने ऐप, जो भी ऐप क्रिएट कर रहे हैं, उसका जितना भी सारा कोड है वो सारा हम लोग src फोल्डर के अंदर रखते हैं। So all the code is written in the src folder. अभी इसको हम लोग एक्सपेंड करके इसके अंदर की जो चीज़ें हैं वो भी डिस्कस करेंगे। उससे पहले आगे बढ़ते हैं। उसके बाद जो गिट इग्नोर करके एक फाइल दी हुई है, तो गिट इग्नोर फाइल का बेसिकली यूज़ होता है। The git ignore file in Angular tells Git what files to ignore when tracking changes like temporary files और बिल्ड आर्टिफैक्ट्स। सो बेसिकली अगर आप गिट वर्जन कंट्रोल सिस्टम के साथ अगर आप मतलब डेली आप पुश कर रहे हैं, पुल कर रहे हैं कोड, तो कुछ ऐसा कोड होगा या कोई ऐसा पार्ट, कोई ऐसी फाइल हो सकती है जो आप नहीं चाहते हैं कि आपके एक्चुअल कोड में वो चीज़ पुश हो जाए, तो वो सारी चीज़ें या वो सारी फाइल्स की डिटेल हम लोग गिट इग्नोर वाली फाइल में रखते हैं। तो इससे वो सारी चीज़ें या वो सारे चेंजेस पुश नहीं होते हैं गिट पर, ठीक है। इसके बाद हमारे पास कुछ कॉन्फ़िगरेशन फाइल्स होती हैं, जैसे package dot JSON, angular dot JSON, T S config dot JSON. ये जो तीनों दी हुई है नीचे की, T S config dot JSON, T S config dot app dot JSON और T S config dot spec dot JSON, ये सारी हमारे पास कॉन्फ़िगरेशन फाइल्स होती हैं। इस पर बढ़ने से पहले हम लोग एक बार बात कर लेते हैं package dash lock dot JSON वाली फाइल पे। So basically package dash lock dot JSON ये file see the package lock dot JSON file keeps track of the exact version of packages your project uses to ensure everyone has the same setup. तो बेसिकली अगर बात करें तो package dash lock dot JSON में हमारे पास जितने भी पैकेजेस हम लोग यूज़ कर रहे हैं, जितनी भी डिपेंडेंसीज हम लोग यूज़ कर रहे हैं, उन सारे पैकेजेस और डिपेंडेंसीज की डिटेल्स रहती हैं, वो किस वर्जन पे है काम कर रहे हैं, ठीक है, उनकी क्या डिपेंडेंसीज हैं, ये सारा रिकॉर्ड हमारा package dash lock dot JSON में रहता है। बेसिकली इसके अंदर सारे आ, पैकेजेस, सारी लाइब्रेरीज, इनकी डिटेल्स उनके नाम के साथ, उनके वर्जन के साथ, उनकी कौन कौन सी डिपेंडेंसीज हैं, ये सारी डिटेल्स इस फाइल में स्टोर्ड रहती है, ठीक है। इसके बाद हमारे पास जो जो फाइल्स बच रही है उनकी बात कर लेते हैं। पैकेज डॉट जेसन, जैसा कि ये सारी कॉन्फ़िगरेशन फाइल होती है, तो पैकेज डॉट जेसन इस फाइल की अगर बात करें तो all the details related to the project are in this file. तो प्रोजेक्ट से रिलेटेड सारी डिटेल्स, जैसे हमारे प्रोजेक्ट का नाम क्या है, फाइल्स अंडरस्कोर फोल्डर, वो यहाँ पे है, ठीक है। इसका वर्जन क्या है, अभी हमने कोई भी चेंजेस नहीं किए हैं। स्टार्ट करने के लिए हम लोग कौन सा कमांड यूज़ कर रहे हैं, एनजी सर्व बिल्ड क्रिएट करने के लिए NG build. So project से रिलेटेड जो भी डिटेल्स हैं, प्रोजेक्ट से रिलेटेड जो भी डिपेंडेंसीज हैं या डेव डिपेंडेंसीज हैं, ये सारी details package package dot JSON वाली फाइल में स्टोर रहता है, ठीक है। इसके बाद जो हमारे पास फाइल आती है, सी basically readme dot M D, ये एक सिंपल सी फाइल है जिसके अंदर थोड़ा सा डिटेल रहता है, आ, जो आप लोग कमांड से रिलेटेड रहता है, जो आप लोग पढ़ सकते हो, जैसे नॉट अननेसेसरी फाइल. इसके अलावा हमारे पास जो T S config dot JSON है, तो देखो जैसे angular या हमारे प्रोजेक्ट से रिलेटेड जितना भी डिटेल्स है वो सारा पैकेज डॉट जेसन फाइल में रहता है। angular डॉट जेसन वाली फाइल में क्या रहता है, angular से रिलेटेड जितना भी डिटेल है वो सारा angular डॉट जेसन की फाइल पे रहेगा। इस फाइल में और भी सारी डिटेल्स रहती हैं, जैसे एसेट्स कहाँ पे हैं, src के अंदर फेविकॉन, स्टाइल शीट कहाँ से मिलेगी, ये सारी डिटेल्स, मतलब सारी डिटेल्स, मतलब polyfills वाली फाइल कहाँ से मिलेगी, मेन वाली फाइल कहाँ से मिलेगी, सारी फाइल्स का एड्रेस और ये सारी चीज़ें जितनी भी हैं वो angular.json वाली फाइल में रहती हैं। सेम इसी तरह tsconfig.json वाली फाइल जो है इसमें डिटेल्स होती हैं टाइपस्क्रिप्ट के फाइल से रिलेटेड। टाइपस्क्रिप्ट की फाइल से रिलेटेड जितना भी कॉन्फ़िगरेशन है वो सारा यहाँ पे मिल जाएगा tsconfig.json वाली फाइल पे। और ये जो मतलब tsconfig.json, tsconfig.app.json और tsconfig.spec.json, इसमें क्या डिफरेंस होता है? तो बेसिकली spec.json जो होती है वो टाइपस्क्रिप्ट की टेस्टिंग वाली फाइल का कॉन्फ़िगरेशन कंटेन करती है। tsconfig.json जो है ये ग्लोबल tsconfig, ये ग्लोबल टाइपस्क्रिप्ट यानी कि सारी टाइपस्क्रिप्ट्स की फाइल का कॉन्फ़िगरेशन इसके अंदर होता है। और ये जो app.json वाली फाइल है ये केवल कंपोनेंट बेस्ड टाइपस्क्रिप्ट, जैसे मान लो मैंने कोई कंपोनेंट क्रिएट किया उसमें जो टाइपस्क्रिप्ट फाइल होगी उसका कॉन्फ़िगरेशन ये स्टोर करती है। और ये जो दोनों फाइल्स हैं स्पेक डॉट जेसन और ये ऐप डॉट जेसन, ये दोनों इसी को एक्सटेंड करती हैं। तो देख सकते हो मतलब सुपर सेट वही है। इसके अंदर हम लोग कुछ आ, मतलब ऐसा लोकल, जैसे हम लोग लोकल वेरिएबल्स नहीं क्रिएट करते तो हम लोग लोकली इसके अंदर थोड़े से और कॉन्फ़िगरेशन ऐड या चेंज कर सकते हैं, ठीक है। तो आई होप मैंने सारी फाइल्स क्लियर कवर कर ली हैं। अब src folder के अंदर हम लोग देख लेते हैं। हमारे src folder के अंदर एक app module करके ये एक फोल्डर बना हुआ है, इसके बारे में हम लोग बात करेंगे। उसके पहले हम लोग एसेट्स वाले फोल्डर की बात कर लेते हैं, ठीक है। तो हम लोग यहाँ src तक आ गए थे। एसेट्स वाले फोल्डर की अगर बात करें तो this is where all the static files या static assets like images, fonts, global styles are placed. तो मान लो अगर हमारे ऐप में हमें कुछ इमेजेस चाहिए तो वो सारी वो सारी चीज़ें हम लोग एसेट्स वाले फोल्डर के अंदर स्टोर करते हैं। इसके बाद फैब आइकन क्या होता है? फैब आइकन मतलब एक स्मॉल आइकन जो होता है, जैसे कि आप लोग देख सकते हैं न्यू टैब के आगे जो छोटा सा आइकन लगा हुआ है, इसी को हम लोग फेव आइकन बोलते हैं। इसके बाद जो हमारे पास index.html वाली फ़ाइल आती है, अगर आप लोग ने HTML में काम किया तो आपको पता होगा जो पहला फ़ाइल जो होता है वो index.html होता है, जो लोड होता है किसी भी वेबसाइट पे। तो हमारे ऐप का ये पहला फ़ाइल होता है या हमारे प्रोजेक्ट का पहला फ़ाइल होता है जो लोड होता है। तो the first file to be loaded in your project is index dot H T M L, ठीक है। अभी main.ts वाली फ़ाइल क्या करती है, this points to the first module of your project. तो जब भी हम लोग कोई भी नया ऐप क्रिएट करेंगे ना, तो एक बाय डिफ़ॉल्ट एक मॉड्यूल क्रिएट होता है जिसे हम लोग ऐप app module बोलते हैं, ठीक है। ये हमारा app module है। तो main.ts क्या करता है, इस app module को index.html में बूट स्ट्रैप कराता है। बूट स्ट्रैप कराता है, देखो कैसे, ये जो सिक्स नंबर सिक्स लाइन पे कोड लिखा है, तो आप लोग पढ़ो तो क्या लिखा हुआ है, platform browser dynamic dot bootstrap module. तो ये बूट स्ट्रैप मॉड्यूल मतलब ये app module को बूट स्ट्रैप करा रहा है, मतलब लोड करा रहा है कहाँ पे, index.html वाली फ़ाइल पे। तो बेसिकली main.ts का काम क्या होता है, जो हमारा मॉड्यूल है, अभी यहाँ पे app module है, हम ये चाहें तो इसे चेंज भी कर सकते हैं। तो जो हमारा पहला मॉड्यूल लोड होगा index.html वाली फ़ाइल में, सबसे पहले index.html file load होती है, उसके अंदर हमारा जो मॉड्यूल लोड होगा वो कौन देखता है, वो main.ts देखता है। main.ts का काम होता है उस मॉड्यूल को वहाँ पे बूट स्ट्रैप करवाना index.html में, ठीक है। Style dot T S C S S वाली फ़ाइल की बात कर लेते हैं। All global C S S code, आपको style dot C S S पता ही होगा। तो हम लोग को जितनी भी सी एस एस ग्लोबली डिफाइन करनी रहती है वो हम लोग style dot C S S वाली फ़ाइल के अंदर लिखते हैं और वो सी एस एस ग्लोबली लग जाती है। सारे कंपोनेंट्स के पास अपनी अपनी सी एस एस फ़ाइल होती है। अभी मैं आपको एक कंपोनेंट बना के भी दिखाऊंगा, पर वो सारी जो सी एस एस की प्रॉपर्टीज़ होंगी वो केवल उस कंपोनेंट पर लगेगी। पर style dot C S S पर हम लोग जो भी सी एस एस प्रॉपर्टीज़ लिखेंगे वो ग्लोबली लगती हैं, ठीक है। अब उसके बाद हम लोग ऐप वाले फोल्डर को एक्सपेंड करके इसके बारे में बात कर लेते हैं। तो बेसिकली एक app module है, ठीक है। जो भी एक मॉड्यूल क्रिएट होता है तो उसमें ये चार फाइल्स होती हैं। ये चार फाइल्स हर एक कंपोनेंट में भी होती हैं, पर इसके अलावा दो फाइल्स और होती हैं, एक राउटिंग की और एक ऐप डॉट मॉड्यूल, ये एक मॉड्यूल की फाइल, ठीक है। तो सबसे पहले मैं आपको एक बार एक कंपोनेंट बना के दिखा देता हूँ ताकि आपको थोड़ा सा कंफ्यूजन दूर हो जाए, ठीक है। तो कंपोनेंट बनाने के लिए बेसिकली सी वी एस कोड में एक टर्मिनल, मतलब वी एस कोड में टर्मिनल इनबिल्ट होता है, तो वी एस कोड में मैं आप लोग को एक कंपोनेंट बना के दिखा रहा हूँ। तो कंपोनेंट बनाने के लिए आपको एक कमांड रन करना होता है, N G G for generate, C for component. आप चाहो तो पूरा लिख सकते हो, चाहो तो एन जी जी सी, और कंपोनेंट का नाम, कंपोनेंट का नाम चलो मान लो मैं रख देता हूँ फर्स्ट, या मान लो मैं कंपोनेंट का नाम रख देता हूँ हेडर, ठीक है। अभी मैंने एंटर प्रेस प्रेस किया तो आप देखेंगे src folder के अंदर ही ये कंपोनेंट बनकर आ जाएगा। जैसा कि मैंने बताया था सारा कोड src folder के अंदर ही हम लोग लिखते हैं, ठीक है। तो हमारा ये हेडर कंपोनेंट जनरेट हो गया है। तो हेडर कंपोनेंट के अंदर हम लोग देख लेते हैं कंपोनेंट के अंदर क्या क्या चीज़ें होती हैं। एक HTML file, एक CSS file, एक टाइपस्क्रिप्ट की फाइल और एक ये spec.ts। ये बेसिकली टेस्टिंग पर्पस के लिए होता है। हम लोग यूनिट टेस्ट केसेस लिखते हैं इसके अंदर। तो हमारे पास चार फाइल्स जनरेट होकर आ जाती हैं, ठीक है। अब देखो app module था, इस मॉड्यूल के अंदर हमारे पास चार फाइल्स थी, एक टाइप स्क्रिप्ट की फाइल, एक टेस्टिंग की, एच टी एम एल की, सी एस एस की, इसके अलावा दो फाइल्स और, क्योंकि ये एज अ मॉड्यूल ट्रीट हो रहा है, ठीक है। अभी ऐप डैश राउटिंग का क्या काम होता है, app dash routing dot module dot T S, इस फाइल का हम लोग यूज़ करते हैं राउटिंग डिफाइन करने के लिए। आप देख रहे हो ना राउट्स, इस वाली एरे के अंदर हम लोग अपने राउट्स डिफाइन करते हैं। राउट्स मतलब कि हमें एक पेज से दूसरे पेज में नेविगेट करना है, और angular में बिना रिलोड किए नेविगेट कर पाते हैं हम लोग। Component based architecture, component architecture पे बेस्ड होती है angular, ठीक है। और ये जो ऐप ऐप डॉट मॉड्यूल वाली फाइल है, इसके अंदर हम लोग सारी डिटेल्स रखते हैं कि हम लोग क्या क्या चीज़ें इंपोर्ट कर रहे हैं, प्रोवाइडर्स एरे, बूटस्ट्रैप एरे, ये सारी चीज़ें इसके अंदर रहती हैं, ठीक है। अभी मैंने मोस्ट प्रोबेबली सारी फाइल्स कवर कर ली हैं, इसके अलावा भी कुछ फाइल्स रह रही हैं, उनके बारे में हम लोग बात कर लेते हैं। ये तीन कॉन्फ़िगरेशन फाइल्स होती हैं, इसके बारे में मैंने आपको बता दिया है। इसके अलावा एक T S lint dot JSON करके फाइल, इसमें कुछ फाइल्स ऐसी हो सकती हैं जो आप लोग को यहाँ पे नहीं दिख रही हैं, कई बार आप लोग के कोड एडिटर में शो हो सकती हैं, तो कुछ फाइल्स मैंने वो भी रखी हुई हैं। एक T S lint dot JSON करके फाइल होती है, तो this file is basically use for checking source code for any type of error in coding phase. So coding phase के टाइम पे अगर कुछ एरर हम लोग करते हैं तो basically T S lint dot JSON file का यूज़ करते हैं हम लोग उसको चेक करने के लिए। इसको हम लोग लिंटिंग प्रोसेस बोलते हैं। इसके बारे में आप लोग थोड़ा सा रिसर्च कर सकते हो। अब ये पांच फाइल्स जो बची हुई हैं इनके बारे में बताने से पहले मैं आप लोग को एक बार बिल्ड बना के दिखा देता हूँ, और कुछ फाइल्स और ऐड हो जाएंगी जब भी हम लोग बिल्ड बनाएंगे तो उनके बारे में भी बात कर लेते हैं, ठीक है। तो हमें जब भी बिल्ड बनाना रहता है तो हम लोग एक कमांड यूज़ करते हैं एन जी बिल्ड, ठीक है। ये कमांड हमारा हमारे पूरे प्रोजेक्ट का बिल्ड बना के दे देगा। और ठीक है, तो अब देखो हम लोगों ने बिल्ड बनाया तो हमारे पास एक डिस्ट फोल्डर करके आ गया। डिस्ट फोल्डर क्या करता है, या देखो मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है final output that you will take to production. तो अगर हम लोग अपना फोल्डर ओपन करके देखेंगे, डी के अंदर angular प्रोजेक्ट वाले फोल्डर में आ गया हूँ। अब हमारा कौन सा प्रोजेक्ट है, files and file underscore folder वाला। तो यहाँ पे हमारे पास ये डिस्ट डिस्ट फोल्डर आ गया है। इसे हम लोग यहाँ से कट कर सकते हैं और डायरेक्ट देखो अब इसके अंदर हम लोग अगर आते हैं तो files and files underscore folder नाम से हमारे पास प्रोजेक्ट आ गया। और इसे हम लोग अगर ओपन करेंगे तो देखो हमारे पास कौन कौन सी फाइल्स हैं। इसके अंदर ना हमारे पास node modules की फाइल है, ना हमारे पास src folder है, कुछ नहीं, हमारे पास सिर्फ इतनी फाइल्स आती हैं। अब इसके अलावा कुछ फाइल्स हैं उनके बारे में भी बात कर लेते हैं। जैसे हमारे पास vendor.js file है, इस फाइल का हम लोग यूज़ करते हैं because this is the actual code which you have coded. तो इस फाइल के अंदर हमने जितना भी कोड लिखा हुआ है उसकी डिटेल रहती है, ठीक है। Polyfills.js ये बेसिकली हमें हेल्प करती है फाइल जो भी पुराने ब्राउजर है हमारे उसके अंदर नए एक्मा स्क्रिप्ट वर्जन के जावास्क्रिप्ट को रन करने में, ठीक है। बेसिकली नए कोड को पुराने ब्राउजर पे रन करने के लिए, अपने कोड को कंपैटिबल बनाने के लिए हर एक ब्राउजर पे polyfills.js वाली फाइल का यूज़ होता है। उसके बाद कई बार आपको एक फोल्डर दिख जाएगा E to E, this is basically end to end testing, और ये यूज़ करते हैं हम लोग टेस्टिंग पर्पज़ के लिए। और कई बार आपको एक फोल्डर दिखेगा एनवायरनमेंट्स नाम से, तो basically this folder is created To configure some environment specific configuration file. जैसे हमारे पास डेवलपमेंट एनवायरनमेंट होता है, प्रोडक्शन एनवायरनमेंट होता है, तो बेसिकली इसके अंदर हम लोग एनवायरनमेंट्स वाली फाइल क्रिएट करते हैं कि हमें कौन सा या कोड या कौन सी फाइल यूज़ करनी है डेवलपमेंट एनवायरनमेंट के लिए या प्रोडक्शन एनवायरनमेंट के लिए। कोड हम लोग जब भी कोई लिखते हैं तो उसको डायरेक्टली हम लोग लाइव नहीं कर देते, उससे पहले उसकी टेस्टिंग होती है कि लाइव सर्वर पे ये कैसे चलेगा, जिसे हम लोग डेवलपमेंट सर्वर बोल सकते हैं। और उसके बाद अगर वो सही चल रहा है तो उसे हम लोग प्रोडक्शन सर्वर पे पुश करते हैं, जो कि लाइव सर्वर होता है। तो आई होप मैंने मोस्टली सारी फाइल्स कवर कर दी हैं। इसके अलावा अगर कोई डाउट आपके पास है तो आप लोग कमेंट कर सकते हो। Thank you for watching the video.